Hello everyone, welcome on Biology Village and today topic is Ulothrix. एक इंपॉर्टेंट एल्गी होता है गाइस जो ग्रीन एल्गी मतलब क्लोरोफाइटा को बिलोंग करता है और इस एल्गी के बारे में, इसके रिप्रोडक्शन के बारे में कुछ हम important multiple choice question discuss करेंगे। That is very important for the UP PGT biology, UP TGT biology, इसके अलावा GIC government <coughs> inter college biology lecturership and assistant professor for the higher education and UPPSC assistant professor botany के लिए वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक गाइज। और यहाँ से हम बात करेंगे इसके स्पेशली रिप्रोडक्शन के रिगार्डिंग कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो बनते हैं इस टॉपिक से Ulothrix. हमारा जो टॉपिक है गाइज Ulothrix एक इंपॉर्टेंट ग्रीन एल्गी। तो सबसे पहला क्वेश्चन गाइज जो है कि in which of the following is not true statement regarding the Ulothrix. Ulothrix के रिगार्डिंग कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है? तो पहला, it is not mucilaginous and slippery, मतलब इसके चारों तरफ कोई म्यूसिलेजनस की लेयर नहीं पाई जाती as a result of that कि it is not a slippery, slippery मतलब चिकना सा <clears throat> alga नहीं है। दूसरा स्टेटमेंट है hold fast is always found, जो इसका थैलस होता है जिसे हम गैमेटोफाइट कहेंगे गाइस या फिलामेंट कह सकते हैं, उसमें जो होल्ड फास्ट होता है वो ऑलवेज प्रेजेंट होता है। तीसरा स्टेटमेंट है length of cell is comparatively less than width, जो सेल की लेंथ होती है वो कंपेरेटिवली कम होती है कंपेयर टू मतलब सेल चौड़ी ज़्यादा होती है, लंबी कम होती है। और outer cell of the cell wall consist of propectin insoluble, sorry soluble in water. ये चार स्टेटमेंट हैं जो रिगार्डिंग the Ulothrix हैं। तो पहला स्टेटमेंट है कि इसके चारों तरफ कोई म्यूसिलेजनस लेयर नहीं पाई जाती लाइक the nostoc या फिर दूसरे किसी ब्लू ग्रीन एल्गी की तरह। तो गाइस ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही बात है कि कोई भी स्लिपरी या म्यूसिलेजनस कवरिंग Ulothrix के चारों तरफ नहीं पाई जाती है, बिल्कुल फैक्ट है, करेक्ट है। दूसरा स्टेटमेंट है कि hold fast is always found, बिल्कुल सही बात है क्योंकि ये अटैच्ड एल्गा है, ये सबस्ट्रेटम से अटैच होता है, जब ये अपनी मैच्योर स्टेज में होता है तो अटैच होता है। तो इसमें जो होल्ड फास्ट होता है, क्योंकि जो डिस्क्रिप्शन होता है वो मैच्योर एल्गी के फॉर्म में किया जाता है, तो मैच्योर स्टेज में इसमें होल्ड फास्ट प्रेजेंट होता है क्योंकि it is must, ये अटैच एल्गी कंडीशन में होता है कि ग्रीन मल्टीसेलुलर एल्गी होता है, तो इसमें होल्ड फास्ट होना बहुत ही ज़्यादा है, मतलब हंड्रेड परसेंट होता ही होल्ड फास्ट है, ऑलवेज प्रेजेंट होता है। और जो सेल की लेंथ होती है वो कम होती है और उसकी जो चौड़ाई होती है, विड्थ जो होती है वो ज़्यादा होती है, ये बात बिल्कुल सही है। और लास्ट ऑप्शन है कि the outer layer of the cell wall consist of propectin, ये स्टेटमेंट भी सही है गाइस यहाँ तक, बट इनसॉल्युबल इन वाटर जो बात कह रहा है कि जो प्रोपेक्टिन है वो वाटर में सॉल्युबल है, ये पॉइंट गलत हो गया, बहुत ही लास्ट में जाके गलत हुआ है गाइस। यहाँ पे देखिए बस प्रोपेक्टिन जो होता है वाटर में सॉल्युबल नहीं होता है और इसने लिखा है यहाँ पे कि सॉल्युबल इन वाटर, तो गाइस ये जो स्टेटमेंट है वो सही नहीं है, बाकी सभी स्टेटमेंट आपके सही हैं regarding the Ulothrix. Correct answer आपका डी।
क्वेश्चन नंबर सेकंड में बात करते हैं, the non motile thin walled spores of algae are called. Very important question guys. देखिए यहाँ पे हमने यूलोथ्रिक्स को रिप्रेजेंट नहीं किया, यहाँ पे जनरल हमने एल्गी की बात करी, कोई भी एल्गी हो सकता है जिसमें नॉन मोटाइल और थिन वाल्ड जो स्पोर्स होता है, आपने स्पोर मोस्टली देखे होंगे वो थिक वाल होते हैं, मगर एक स्पोर है जो नॉन मोटाइल और थिन वाल्ड स्पोर्स है, और इसमें जो डिफरेंस है गाइस एल्गी की अगर हम बात करें तो यूलोथ्रिक्स हो सकता है यहाँ पे कंप्लीटली, ऐसा नहीं है कि एल्गी, मगर दूसरे एल्गी भी इस कैटेगरी को फॉलोअप करते हैं। तो यहाँ पे सिंपल सा आंसर है the non motile thin walled spores of the algae. एक ऐसा स्पोर जो एल्गी में पाया जाता है वो नॉन मोटाइल होता है, नॉन मूवेबल होता है, बट उसकी जो सेल वाल होती है वो थिन होती है। सेल वाल भी नहीं बल्कि बाल्ट की बात कर रहा है, बाल जो है उसकी आउटर कवरिंग मीन्स बाल वो थिन है। तो ऐसा स्पोर्स गाइज होता है आपका Aplanospores, ध्यान रखना है, very important question. Question number third में हम बात करेंगे the main characteristic that distinguishes a Ulothrix cell from a Spirogyra cells, मतलब Spirogyra and Ulothrix both are green algae. अब क्वेश्चन है कि कौन सा ऐसा करेक्टर है जो यूलोथ्रिक्स को और स्पायरोगायरा में डिफ्रेंशिएट किया जाता है, on the behalf of that we can differentiate Ulothrix and Spirogyra. पहला है कि इट्स एलोंगेटेड सेल, मतलब यहाँ पे क्वेश्चन को समझिए कि यूलोथ्रिक्स में कौन सा ऐसा करेक्टर है जिस जिसकी वजह से हम इसे स्पायरोगायरा से अलग कर सकते हैं। तो जो करेक्टर मेंशन है नीचे का वो अकॉर्डिंग टू यूलोथ्रिक्स के करेक्टर्स हैं, उनके बिहाफ पे हम इसे स्पायरोगायरा से अलग कर सकते हैं। पहला पॉइंट है कि इट्स एलोंगेटेड सेल के बिहाफ पे, इट्स ग्रीन कलर, क्योंकि भाई दोनों ग्रीन कलर हैं तो ग्रीन कलर तो नहीं हो सकता, एलोंगेटेड सेल हो सकता है, बट अभी क्लियर नहीं कर रहा हूँ। C C are girdle shaped chloroplast, मतलब सी की शेप में, सी ऑप्शन में सी शेप्ड या ग्रेडल शेप्ड क्लोरोप्लास्ट होता है। डी ऑल ऑफ the तो गाइस करेक्ट आंसर जो है वो यहाँ पे आपका है डी, मतलब सभी स्टेटमेंट। देखिए यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो आपका डी है। यहाँ पे जो क्लोरोप्लास्ट होता है उसकी बेस पे, क्योंकि जो स्पायरोगायरा में होता है आपने सुना होगा स्पायरल क्लोरोप्लास्ट होता है, और यहाँ पे आपका ग्रेडल शेप या सी शेप्ड होता है एक तो। दूसरा है जो आपका यूलोथ्रिक्स होता है वो ब्राइट ग्रीन कलर का होता है, जबकि स्पायरोगायरा ग्रीन कलर का होता है। दूसरी बात है जो इसकी जो सेल्स होती हैं वो एलोंगेटेड सेल्स होती है, मतलब इनकी जो चौड़ाई और लंबाई होती है वो कम होती है, बट जो इनकी चौड़ी होती है। तो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ बात है गाइस, जो करेक्ट आंसर है वो आपका डी से ज़्यादा मोस्ट अप्रोप्रिएट सी भी आंसर हो सकता है कि क्लोरोप्लास्ट यहाँ पे बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट है एक दूसरे से, बट यहाँ पे कलर भी इंपॉर्टेंट है, एलोंगेटेड सेल भी इंपॉर्टेंट है, और डी ऑप्शन है कि ऑल ऑफ the है। तो इन तीनों करेक्टर के बेस पे है एक यूलोथ्रिक्स सेल को एक स्पायरोगायरा सेल से हम अलग कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर में बात करते हैं, a single cell of Ulothrix thallus not possess usually. एक जो सेल होती है सिंगल सेल यूलोथ्रिक्स की, उसमें से कौन सी चीज़ नहीं पाई जाती, जो नीचे चार ऑप्शंस में दिए गए कौन सी चीज़ नहीं होती। ये डिस्टिंक्ट न्यूक्लियस नहीं होता भाई, डिस्टिंक्ट न्यूक्लियस तो होगा क्योंकि यूकैरियोटिक एल्गी की बात कर रहे हैं। ये सेंट्रल वैक्यूल, वैक्यूल भी होगी क्योंकि वैक्यूल की प्रेजेंस प्लांट सेल में सिंगल लार्ज वैक्यूल की एक यूनिवर्सल करेक्टर्स है। इसके बाद है large thin chloroplast with at least one pyrenoid.
ए लार्ज थिन क्लोरोप्लास्ट और इसके साथ में एटलीस्ट एक पायरेनॉइड तो होना ही है। ये बात भी बिल्कुल सही है, एक तो होगा, एक से ज़्यादा हो जाए वो भी पॉसिबिलिटी है, मगर एक तो होना है। और इसके बाद है स्पायरल क्लोरोप्लास्ट। देखिए स्पायरल क्लोरोप्लास्ट जो है वो इलोथ्रिक्स की क्वालिटी नहीं है गाइस, ये स्पायरोगायरा की क्वालिटी है। इलोथ्रिक्स में जो क्लोरोप्लास्ट होता है वो आपका C shaped, collar shaped, girdle shaped type का होता है, स्पायरल नहीं होता गाइस। तो यहाँ पे ये वाली क्वालिटी जो है वो नहीं होती है। बाकी डिस्टिंक्ट न्यूक्लियस होता है, सेंट्रल वैक्यूल होती है, एक थिन क्लोरोप्लास्ट होता है और कम से कम एक पायरेनॉइड के साथ होता है। ये बात बिल्कुल सही है, मगर स्पायरल क्लोरोप्लास्ट जो होता है एक सेल इलोथ्रिक्स की सेल में नहीं होता है गाइस। तो करेक्ट आंसर आपका डी। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में बात करेंगे, the holdfast is a structure consist of. Holdfast जो होता है इलोथ्रिक्स में, जो होल्ड फास्ट का मतलब हुआ इसकी जो basal cell होती है जिसका थैलस होता है, तो इसकी जो basal cell होती है उसे होल्ड फास्ट कहते हैं, और ऊपर वाली सेल इसकी Apical cell होती है और बीच में इसकी Vegetative cells होती है। तो होल्ड फास्ट जो है वो कितनी सेल का बना होता है? एक सेल होती है, दो सेल होती हैं, दो से तीन सेल होती हैं, ओनली टू, दो नीचे की दोनों basal सेल्स होती हैं, या फिर मल्टीपल basal सेल्स होती हैं। तो ये सब बात करेक्ट है। यहाँ पे जो सबसे सही करेक्ट आंसर है गाइस वो है आपका ए। जो नीचे की एक सेल होती है, सिंगल सेल होती है, वो होल्ड फास्ट का काम करती है। जो करेक्ट आंसर है, ना कि दो से तीन, दो या तीन सेल नहीं होती, ना ही दो सेल्स होती, ना मल्टीपल्स होती, केवल एक सिंगल सेल ही होल्ड फास्ट का काम करती है। सो करेक्ट आंसर आपका होता है ए। क्वेश्चन नंबर सिक्स में बात करेंगे guys, which species of the green alga Ulothrix reported from the intertidal region, जिसे कहते हैं मरीन। इंटरटाइडल रीजन कहाँ होगा? ओशियन में, तो कैसे होगी मरीन? तो सिंपल सी बात यह मैं कहने वाला हूँ कि जो मरीन स्पीसीज हमने देखिए बताया आपको, इलोथ्रिक्स एक फ्रेश वाटर एल्गा है, ग्रीन एल्गा है, फिलामेंटस है, मल्टी सेलुलर है, अटैच्ड है। इसके बाद इसमें एक बात और बताई कि ये फ्रेश वाटर में नाइन्टी परसेंट इसकी स्पीसीज फ्रेश वाटर पाई जाती हैं। फ्यू स्पीसीज, फ्यू का very rare species are reported from the intertidal region, जो कि हम कह सकते हैं मरीन हो सकती हैं। तो वो कौन सी स्पीसीज है गाइस? तो आपकी वो है इलोथ्रिक्स फ्लाइका, जो स्पीसीज पाई जाती है intertidal region. Very important question है गाइस ये। क्वेश्चन नंबर सेवन बात करते हैं, in which are the following species of Ulothrix is not found in the India. India में कौन सी स्पीसीज नहीं पाई जाती है, ये क्वेश्चन है। बाकी स्पीसीज तो इंडिया में पाई जाती है, मगर एक स्पीसीज है इसमें जो इंडिया में नहीं पाई जाती है गाइस। तो देखिए इंटरटाइडल जोन में जो स्पीसीज पाई जाती है वही स्पीसीज जो है आपकी इंडिया में नहीं पाई जाती है। फ्लाइका और इम्प्लेक्सा दो स्पीसीज हैं, ये आपकी लिथोफाइट स्पीसीज है जो रॉक्स वगैरह से चिपकी पाई जाती है, और ये जो है इंटरटाइडल स्पीसीज, ये दोनों इंडिया में नहीं पाई जाती हैं। जबकि जोनेटा, टेनेरिमा, एक्वालिस ये इंडिया में पाई जाने वाली स्पीसीज है गाइस। तो करेक्ट आंसर आपका हो गया डी। क्वेश्चन नंबर एट में बात करते हैं, which statement is true about the species of Ulothrix. Ulothrix जो स्पीसीज है उनके बारे में कुछ स्टेटमेंट्स हैं, उसमें से कौन सा स्पीसीज, कौन सा स्टेटमेंट सही है हमें ये बताना है। They prefer to grow in slow growing, slow flowing, growing नहीं बल्कि स्लो फ्लोइंग कोल्ड वाटर, बिल्कुल सही बात है, ये स्लो फ्लोइंग कोल्ड वाटर में ये स्पीसीज पाई जाती हैं। और they avail in the rainy season to spring season, rainy season से स्प्रिंग सीजन में ये बहुत ज़्यादा मतलब मिलती हैं, और जो आपके मंथ होते हैं समर वाले उसमें ये ख़त्म हो जाती हैं स्पीसीज, मतलब डिसअपियर हो जाती हैं, बिल्कुल सही बात है। और जो इसकी स्पीसीज है यूलोथ्रिक्स फ्लाइका एक इंटरटाइडल स्पीसीज है, और यूलोथ्रिक्स इम्प्लेक्सा जो है वो लिथोफाइटिक स्पीसीज है। Guys very good explanation, all is correct here. बहुत ही ज़्यादा अच्छी बातें हैं कि सभी स्पीसीज इसकी प्रीफर करती है, मोस्ट ऑफ दी, मतलब सभी का मतलब है most of the slow growing cold water में। और जो rainy season to spring season में स्पीसीज पाई जाती हैं, जब समर का मंथ आते हैं तो इसकी स्पीसीज बिल्कुल डिसअपियर हो जाती हैं, जो फ्रेश वाटर तालाब झील पोखर जो होते हैं उनसे गायब हो जाता है इसका। और जो इसकी स्पीसीज है यूलोथ्रिक्स फ्लाइका वो इंटरटाइडल से मरीन है, और इसकी जो इम्प्लेक्सा स्पीसीज है वो गाइस लिथोफाइटिक है, मतलब found attach to the rocks या सैंडी स्टोन बॉडीज से पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर नाइन में बात करते हैं, which species of Ulothrix chloroplast having more than one pyrenoid. बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, तो सिग्निफिकेंट क्वेश्चन कह सकते हैं कि हमें वो स्पीसीज बताना है जिसमें क्लोरोप्लास्ट के साथ एक से ज़्यादा पायरेनॉइड रखता है। एक देखिए, एक क्लोरोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट तो है, क्लोरोप्लास्ट में एक pyrenoids, chloroplast plus more than one pyrenoids, ये स्पीसीज के करेक्टर्स हैं। तो यहाँ पे हमें बताना है कि एक ऐसी स्पीसीज का नाम जिसमें क्लोरोप्लास्ट के साथ एक से ज़्यादा पायरेनॉइड भी पाए जाते हैं। तो करेक्ट आंसर आपका होता है ए। जो स्पीसीज है इंडिया में पाई जाती है यूलोथ्रिक्स जोनेटा, उसमें ऐसा होता है कि एक से ज़्यादा क्लोरोप्लास्ट के साथ एक से ज़्यादा पायरेनॉइड्स बॉडी पाई जाती है। और पायरेनॉइड आपको बता चुके हैं कि एक ऐसी बॉडी होती है जिसमें फूड मटेरियल संचित होता है, फूड मटेरियल स्टोर होता है और प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट की बनी होती है। क्वेश्चन नंबर नाइन में बात करते हैं कि एकदम जस्ट अपोजिट क्वेश्चन इसके देखिए, in which are the following is concern with the zoospores of the Ulothrix. Ulothrix की जो जू स्पोर्स होते हैं, जो आपके एसेक्सुअल स्पोर्स होते हैं, उनके बारे में कुछ स्टेटमेंट्स हैं, हमें उन पर बात करनी है। In which are the following is concern with the zoospore, मतलब जू स्पोर्स की प्रॉपर्टी। पहला पॉइंट है रेड कलर, जो एक आई स्पॉट एक स्ट्रक्चर होती है, आई स्पॉट जो बोलते हैं वो एक रेड कलर का होता है, वो रिसेप्शन होता है रेड लाइट के रिसेप्ट करने के लिए ये प्रेजेंट होता है। मतलब क्योंकि एल्गी आर फोटोसिंथेटिक होते हैं और सबसे ज़्यादा फोटोसिंथेसिस कहाँ पे होती है, रेड लाइट में होती है। तो ये जो यंत्र है, इसका जो इंस्ट्रूमेंट है जिसे आई स्पॉट बोलते हैं, रेड कलर का होता है और ये रेड लाइट को अडॉप्ट करने के लिए होता है। और इट कंसिस्ट ऑफ, बना किसका होता है, ये कैरेटिन, कैरेटिनॉइड्स का बना होता है गाइस, क्योंकि ये आपकी ग्रीन एल्गी, ग्रीन का मतलब ही होता है क्लोरोफिल ए, कैरेटिनॉइड्स, जेंथोफिल और क्लोरोफिल बी का प्रेजेंट होना। तो सिंपल सी बात है, इसमें कैरेटिनॉइड्स जो होता है आपका कैरेटिनॉइड का बना होता है ये। और cup shaped chloroplast with single pyrenoid, most of the जो इसकी स्पीसीज जू सॉरी स्पीसीज <coughs> की बात नहीं, जू स्पोर, देखिए जूस आपका इलोथ्रिक्स एक अलग चीज़ है, इलोथ्रिक्स का स्पोर एक अलग बॉडी हो गई। इलोथ्रिक्स का जो स्पोर्स है, मतलब जिसे हम बोलते हैं जू स्पोर्स, उसमें जो वो होता है क्लोरोप्लास्ट वो कप शेप्ड होता है, जबकि इलोथ्रिक्स का क्लोरोप्लास्ट कैसा होता है guys, girdle shaped, C shaped या कॉलर शेप्ड होता है। ध्यान रखना है बहुत, जो जू स्पोर्ट्स के क्लोरोप्लास्ट है वो कप शेप्ड होता है और बहुत ही शर्त है उसमें एक सिंगल पायरेनॉइड होता है, जबकि जो इलोथ्रिक्स स्पीसीज है उनमें एक से ज़्यादा वाले पायरेनॉइड वाली स्पीसीज भी आपको बताया अभी, जैसे जोनेटा में था कि एक क्लोरोप्लास्ट के साथ कई सारे पायरेनॉइड्स होते हैं, जबकि जो जू स्पोर्ट्स का क्लोरोप्लास्ट है वो कप शेप्ड होता है और उसमें एक सिंगल पायरेनॉइड ही प्रेजेंट होगा। इट इज़ कंडीशन है कि शर्त है कि एक ही पायरेनॉइड है उसमें, एक दो एक ज़्यादा नहीं है। दूसरी बात है कि जो इसमें कंट्रैक्टाइल वैक्यूल होती है उसका काम आस्मो रेगुलेशन होता है, बिल्कुल बहुत ज़्यादा फैक्ट है। कंट्रैक्टाइल वैक्यूल्स का काम आस्मो रेगुलेशन ही होता है, एसिड बेस को बैलेंस करना।
साइटोप्लाज्म में। उसके बाद है every cell except hold fast, मतलब पूरा जो इसका थैलस है उसमें हर एक cell except hold fast can form zoospores under favourable conditions by mitotic division. Zoospore जो होते हैं माइटोटिक डिवीजन के थ्रू बनते हैं और फेवरेबल कंडीशन बनते हैं, और होल्ड फास्ट को छोड़ के थैलस का every cells have this capacity, मतलब हैव दिस कैपेबिलिटी। तो गाइस ये जो स्टेटमेंट है सभी सही है, करेक्ट आंसर आपका होता है ई। क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर ई। क्वेश्चन नंबर इलेवन में हम बात करेंगे in which are the following reproductive unit representing in situ germination. कुछ हमारे यहाँ पे रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर दिए हुए, उसमें से ये बताना है कि कौन सी रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर है जो इन सीटू मतलब लेबोरेटरी के अंदर भी जर्मिनेशन कर सकती है, जैसे कि aplanospore, hypnospore, microzoospores and microzoospores guys. तो करेक्ट आंसर आपका होता है जो Aplanospores होते हैं, non motile thin walled spore जो होते हैं वो इन सीटू, इन सीटू का मतलब होता है इनसाइड लेबोरेटरी, मतलब टेस्ट ट्यूब के अंदर भी जर्मिनेट हो सकते हैं। बहुत ही लॉन्ग क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में बहुत सारी इन्फॉर्मेशन दी है। When adverse conditions come suddenly, देखिए ध्यान रखना, एडवर्स कंडीशन तो बहुत सारी बात आई, मगर एडवर्स कंडीशन अचानक से आ जाए, सडनली आ जाए, तब Vegetative cell ट्रांसफॉर्म इनटू, तब जो एलोथ्रिक्स का जो थैलस है उसकी Vegetative cell किस टाइप के स्पोर्स में कन्वर्ट होती हैं, क्वेश्चन ये कह रहा है। अब इन हिंट के लिए कुछ बातें और बताएं कि which of the following reproductive unit which are thick walled होती हैं, जो जिसमें कन्वर्ट होती है वो थिक वाल्ड होती हैं, जो उनका हिंट दे रहा है कि थिक वाल्ड होती हैं, act as a perenniating agent and usually formed in, जो इसकी स्पीसीज होती है Ulothrix जुनेटा उसमें पाई जाती हैं, और उसमें मतलब हंड्रेड परसेंट पाई जाती है, दूसरी स्पीसीज में पाई जाती है। उनकी क्वालिटी है कि वो जो स्ट्रक्चर होंगी वो थिक वाल्ड होंगी और पेरिनेटिंग एजेंट का काम करेंगी। तो कौन सी स्ट्रक्चर होती हैं जो अचानक से एडवर्स कंडीशन, अचानक से अनफेवरेबल कंडीशन आने पे इलोथ्रिक्स थैलस की Vegetative cell उस स्ट्रक्चर में कन्वर्ट हो जाती है। तो गाइज आपको बताया कि पेरिनेटिंग, अब हम स्पीसीज को भी छोड़ दें, हम थिक वाल्ड को भी छोड़ दें, बट हमने एक क्वालिटी बताई थी कि रिप्रोडक्शन के अलावा पेरिनेटिंग एजेंट का काम भी एक रिप्रोडक्टिव बॉडी करती है, रिप्रोडक्टिव यूनिट करती है। वो कौन सी यूनिट है? वो आपकी है एकाइनेट्स। एकाइनेट के अलावा यहाँ पे आपको मैंने एक आंसर और भी बताया है, इस क्वेश्चन को थोड़ा सा ध्यान से देखें। इसमें आपका Aplanospores, Hypnospores, pamella stage का आंसर है। मतलब यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट जो बात कही गई है इसमें तीन चीज़ें हैं कि पेरिनेटिंग यूनिट का काम तो कर सकती हैं, दूसरे लोग भी कर सकते हैं, बट यहाँ पे इन्होंने बताया है कि जो अचानक से मतलब जो एडवर्स कंडीशन आने पे जो आपकी Vegetative cell कन्वर्ट हो जाएंगी तो वो एकाइनेट में कन्वर्ट होगी। यहाँ पे एक पॉइंट आपको ध्यान रखना है कि फेवरेबल कंडीशन जो है प्रेवलेंट नहीं है, बहुत टाइम तक रुकी हुई नहीं है, मगर एकदम अगर इंपोज हो जाती है कि कोई एल्गा जो है एक पोखर तालाब में रह रहा है फ्रेश वाटर में, अचानक से उस तालाब का पानी खत्म हो जाता है, मतलब ड्राई कंडीशन आ जाती है, तब उस थैलस की जो वेजिटेटिव सेल्स हैं वो अपने आप को कन्वर्ट कर लेंगे एकाइनेट, मतलब कि जब वाटर नहीं रह जाएगी तो वो अपनी बॉडी के अंदर फूड मटीरियल कलेक्ट कर लेंगी, क्योंकि C O two plus H two मतलब फोटोसिंथेटिक रिएक्शन नहीं हो पाएगी। तो इसका मतलब सबसे ज़्यादा स्केरसिटी, सबसे ज़्यादा डिमांड है इस समय फूड मटेरियल की, तो एल्गी की जो वेजिटेटिव सेल्स होती है अपने चारों तरफ फूड को कलेक्ट करके और एक बॉडी का फॉर्मेशन कर लेती है, थिक बाल्ड स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन कर लेती है। देखिए इसने थिक बाल्ड बोला तो थिक बाल्ड से करेक्ट आंसर ये तो गलत हो गया कि हिप्नोस्पोर एप्लेनोस्पोर तो आंसर नहीं हो सकता, क्योंकि एप्लेनोस्पोर तो थिन बाल्ड होते हैं। दूसरी बात है हिप्नोस्पोर pamella stage में एक सेल नहीं है, pamella stage में गाइस जो होती है बहुत सारे छोटे छोटे Zoospores बनते हैं, तो ये वाली स्टेज। अब आंसर आ जाता है आपका एकाइनेट और Hypnospores. तो हिप्नोस्पोर जो होता है वो अनफेवरेबल कंडीशन बनता है और आपका थिक वाल्ड भी होता है और पेरिनेटिंग एजेंट का काम करता है, ये क्वालिटी यहाँ से गड़बड़ हो जाती है। तो इसलिए जो करेक्ट आंसर है वो एकाइनीट्स है। इतनी सारी क्वालिटी की सडनली आने पे थिक वाल्ड भी हूँ, पेरिनेटिंग एजेंट का काम भी करती हूँ और स्पेसिफिकली एक स्पीसीज होती है जो इंडियन स्पीसीज होती है एलोथ्रिक्स जुनेटा, उसमें बनती हूँ। तो ये करेक्ट आंसर है आपका एकाइनीट्स। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में बात करते हैं, among the pamella stage, aplanospore, akinete and hypnospores the basic similarity. देखिए चार इनने रिप्रोडक्टिव यूनिट का नाम दिया है यहाँ पे जो आपके एलोथ्रिक्स में रिप्रोडक्टिव मतलब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में हेल्प करती हैं, जैसे कि pamella stage, Aplanospores, आपके एकाइनीट्स और Hypnospores. इन सब में बेसिक सिमिलरिटी क्या है कि all representing the asexual reproductive units, all formed in unfavourable condition, all showing resting period, all having penetrating capability. देखिए सबके अंदर पेनिट्रेटिंग कैपेबिलिटी तो होती नहीं, तो ये तो गलत हो गया, तो आपका ई भी गलत हो गया। रेस्टिंग पीरियड भी सब में नहीं होता, ये भी गलत हो गया। अब बचे दो आंसर हमारे पास कि all representing asexual reproductive unit. देखिए सबसे इंपॉर्टेंट आंसर है कि ये सभी जो है ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को रिप्रेजेंट करती हैं और ना ही सब अनफेवरेबल कंडीशन में बनती हैं। Pamella stage, aplanospore, akinete, hypnospore ऐसा नहीं है कि सब बनती है, बट जो आपकी सबसे ज़्यादा बेसिक सिमिलरिटी वो आपकी है कि सभी जो है आपकी ए सेक्सुअल रिप्रोडक्टिव यूनिट को रिप्रेजेंट करती हैं। इस करेक्ट आंसर आपका होता है ए। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन बात करते हैं, which mode of asexual reproduction gives complete protection to the alga. जी सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत सारे मोड्स हैं हमारे ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करने की एलोथ्रिक्स में, मगर जो सबसे ज़्यादा है जो कंप्लीट प्रोटेक्शन देता है एल्गा को कि इस मेथड के थ्रू अगर रिप्रोडक्शन किया जाए तो पूरी तरीके से एल्गा की जो लाइफ है, जो न्यू कमिंग एल्गाज हैं, जो नई प्रोजेनीज हैं, वो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सेफ है, सिक्योर हैं। तो वो मेथड कौन सी रिप्रोडक्शन गाइज, वो है आपकी pamella stage guys. Correct answer आपका सी, pamella stage सबसे ज़्यादा प्रोटेक्टिव रिप्रोडक्शन की मेथड है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, पार्थिनोस्पोर। देखिए सिंपल सी बात है, आपको हमने बताया कि जो इलोथ्रिक्स होता है वो तीन टाइप से रिप्रोडक्शन करता है नॉर्मली, तीन टाइप। वैसे इसमें चौथी कैटेगरी भी है पार्थेनोजेनेसिस। पहला है वेजिटेटिव, दूसरा है एसेक्सुअल, तीसरा है सेक्सुअल। बट सेक्सुअल स्टेज में लास्ट स्टेज कंडीशन ऐसी आती है कभी टाइम जो चांस नहीं मिलता Zoospores को, अब वो सारी जो आपके जाइगोस्पोर बनते हैं तो उस कंडीशन में पार्थिनोस्पोर्स बन जाते हैं, तो उसे कहते हैं पार्थिनोस्पोर्स या पार्थिनोजेनेसिस। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं चार तरीके हो सकते हैं, बल्कि जो नॉर्मल तरीके हैं वो तीन तरीके से ही रिप्रोडक्शन होता है। तो पार्थिनोस्पोर्स क्या होते हैं गाइस, तो पार्थिनोस्पोर जो होते हैं वो जाइगोस्पोर्स का ही दूसरा नाम है कि जो लास्ट स्टेज होती है जाइगोट में डिवीजन होने के बाद जाइगोस्पोर बन जाते हैं, और जाइगोस्पोर जो होते हैं फ्यूज होने के बाद Zoospores बना सकते हैं या एप्लेनोस्पोर बना सकते हैं। ये नॉर्मल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन है, जो Sexual Reproduction जिसे हम लाइफ साइकिल बोलते हैं उसमें होता है कि जो जाइगोट बनता है, जो क्वाड्रिफ्लैजिलेट होता है, वो अपने फ्लैजिला त्यागने के बाद डिवाइड होता है और बना देता है आपके ए जाइगोस्पोर बना देता है। अब जाइगोस्पोर जो होते हैं उनके पास दो चीज़ें बनाने के चांस होते हैं, वो Zoospores भी बना सकते हैं और वो एप्लेनोस्पोर भी बना सकते हैं। बट कभी ऐसा होता है कि दोनों ही चीज़ें नहीं बनती हैं, उस कंडीशन में वो जाइगोस्पोर जो होता है वो कन्वर्ट हो जाते हैं पार्थिनोस्पोर्स में, उसे बोला गया पार्थिनोजेनेसिस गाइस। तो आपके जो पार्थिनोस्पोर्स हैं वो आपको रिप्रेजेंट करते हैं ए जाइगोस्पोर्स को ही बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में बात करें तो gamete of Ulothrix, very important question है। जो गैमीट्स हैं यूलोथ्रिक्स के तो वो कैसे होते हैं गाइस, सबसे इंपॉर्टेंट है उनमें टू फ्लैजिला होते हैं, तो या तो एक तो मोटाइल है, non motile, either motile, non motile, simple सी बात है गाइस, वो मोटाइल होते हैं सिक्सटीन का है।
क्वाड्रिफ्लैजिलेट बनाते हैं जाइगोट, तो खुद बाईफ्लैजिलेट होते हैं तभी तो क्वाड्रिफ्लैजिलेट जाइगोट बनेगा गाइस, सिंपल सी बात है। इन Ulothrix जू गैमेटेंजिया में भी देखिए जो Ulothrix में जो गैमेट, गैमेट बनाने वाली जो बॉडी होती है जिसे हम बोलते हैं जू गैमेटेंजिया, वो ओनली Apical cell होती है, ओनली basal cell होती है, बोथ या all cell except basal cells. तो करेक्ट आंसर का जो यहाँ पे है आपका वो है डी ऑप्शन। देखिए basal cell को छोड़ के कोई भी stage including apical cell plus vegetative cell, जितनी Vegetative cell हैं और एक Apical cell, इनमें से कोई भी जू गैमेटेंजिया का काम कर सकता है और गैमेट का फॉर्मेशन कर सकता है। इस करेक्ट आंसर आपका होता है डी। क्वेश्चन नंबर 18 में बात करते हैं, what fact is true in reference of green alga Ulothrix. Ulothrix green alga के बारे में कुछ स्टेटमेंट्स हैं, कुछ उनके बारे में हमें बात करना है कौन सा सही है, ट्रू कौन सा है। पहला है zygote is very short in duration, बिल्कुल सही बात है, बहुत ही शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए बनता है। Gamete are formed in semi drying condition and released in the morning. Semi drying condition जब पानी की कमी हो जाती है उस कंडीशन में ये रिप्रोडक्शन करता है, मतलब Sexual Reproduction की तरफ मूव करता है। वैसे तो ये सेक्सुअल और आपका वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन के थ्रू काम चला लेता है, बट जब कंडीशन कैसी होती है, सेमी ड्राइंग होती है, वाटर खत्म हो जाता है और अपने जो गैमीट बनाता है वो मॉर्निंग में रिलीज करता है, ये बात भी बिल्कुल सही है। Primary division of labour is found, देखिए ये बहुत बड़ी बात है। प्राइमरी डिवीजन ऑफ लेबर का मतलब होता है कि बहुत सारी सेल्स को अलग अलग काम दी जाए। तो Ulothrix एक multicellular alga, you know better, but इसमें जो होता है एक डिवीजन ऑफ लेबर बहुत ज़्यादा परफेक्ट नहीं होता, बट बहुत ही बेसिक लेवल का, बहुत ही प्राइमरी लेवल का सेल डिवीजन ऑफ लेबर, मतलब कुछ सेल को कुछ काम दिए, कुछ सेल को कुछ काम दिए। जैसे आप देखते हैं कि basal cell को दिया गया है होल्ड फास्ट, मतलब अटैचमेंट का काम दे दिया, Apical cell को कुछ काम और दे दिया, Vegetative cell जो बीच के उन्हें काम दिया है फूड मटीरियल बनाने का। कहने का मतलब जितनी भी सेल्स हैं उन्हें तीन काम दे दिए गए, एक Apical cell का काम हो गया और एक basal cell का काम हो गया, बाकी Vegetative cell. बट कहने का मतलब है बहुत ज़्यादा परफेक्ट सेल से डिवीजन ऑफ लेबर तो नहीं देखने को मिल रहा, बट एक प्रिमिटिव टाइप का डिवीजन ऑफ लेबर देखने को मिल रहा है। तो ये बात बिल्कुल सही है, primary division of labour is found in the Ulothrix. Next option है आपका the progress the process of gamete formation and liberation is similar to that of zoospore. जैसा कि Zoospores में होता है कि उनका फॉर्मेशन और उनका लिबरेशन का प्रोसेस, वैसे ही प्रोसेस यहाँ पे होता है गैमीट, मतलब गैमीट का और जूस्पोर का फॉर्मेशन और लिबरेशन का प्रोसेस सिमिलर होता है in Ulothrix guys. Correct answer आपका ये बिल्कुल सही है, सभी statement A B C and D are correct. अब हम क्वेश्चन नंबर 19 में बात करेंगे, sexual reproduction of Ulothrix begin the growth period और वेजिटेटिव सेशन। देखिए बहुत ही सिंपल सा आंसर है कि एक सेंटेंस है कि Sexual Reproduction जो होता है Ulothrix में कब स्टार्ट होता है। ग्रोथ पीरियड से पहले एक ब्रैकेट है, मतलब खाली जगह, fill in the blank type का क्वेश्चन है ये कि ग्रोथ पीरियड के पहले होता है, ग्रोथ पीरियड के बाद होता है। तो एक बहुत ही सिंगल सी बात है कि आपने देखा होगा सेक्सुअल आर्गन जो डेवलप होते हैं गाइस, सेक्सुअल आर्गन का मतलब होता है जैसे हम एंजियोस्पर्मिक प्लांट में बात करें फ्लावर्स, क्योंकि हम यहाँ पे एंजियोस्पर्मिक की बात नहीं कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं लोअर प्लांट जहाँ पे फ्लावर्स, रूट्स, रूट लीड का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं होता। फिर भी एक पीरियड होता है ग्रोथ पीरियड, या जिसे हम वेजिटेटिव सीजन बोलते हैं, उसके कंप्लीट होने के बाद ही आपका Sexual Reproduction स्टार्ट होता है। तो सिंपल सा आंसर यहाँ पे होगा ए कि sexual reproduction of Ulothrix begins after the growth period. Growth period निकल जाने के बाद ही Sexual Reproduction स्टार्ट होता है, क्योंकि गैमेटेंजिया का फॉर्मेशन तब होता है जब सेल कंप्लीटली डेवलप हो जाती है, वही सेल कन्वर्ट होती है गैमेटेंजिया, जू गैमेटेंजिया में। तो इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है आपका ए कि after completing the growth period.
अब लास्ट क्वेश्चन में हम बात करते हैं question number twenty, the presentation of sporophytic generation in the life cycle of the Ulothrix a green alga is by which structure. बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है गाइस, बहुत ही कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है कि एल्गी जो कि एक थैलोफाइट्स होते हैं, थैलोफाइट में जो आपकी, आपकी स्पोरोफिटिक जनरेशन होती है वो केवल सिंगल एक स्ट्रक्चर के थ्रू रिप्रेजेंट किया जाता है जिसका नाम होता है जाइगोट, जो कि डिप्लाइड होना चाहिए। और डिप्लाइड कौन होता है? केवल जाइगोट होता है गाइस। जो जाइगोट यहाँ पे ऑप्शन है तो करेक्ट आंसर आपका होता है C. So thankful guys for watching my video and please subscribe, like and share my YouTube channel. Thank you very much.